Hello दोस्तो, Welcome back to the channel दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले युड़ामी के काफी सारे paid courses के बारे में और इन सभी courses को आप enroll करवाने वाले बिल्कुल free में साथ ही में आप युडामी का official certificate भी यहाँ पर बिल्कुल free में ले रहे होगे तो start करते हैं वीडियो को देखते हैं मारे सारे courses one by one and यार इस वीडियो का सबसे पहला course आपके सामने available है and यार इसका title आजाता है Practice Python Building Projects with Python Programming सो दोस्तो अगर आप Python को सीखना चाते हैं और साथ ही में इसकी learning आप application बनाते बनाते करना चाते हूँ real world projects पर काम करते करते अगर इस knowledge को सीखने में आपका interest है तो यार आपको ये course miss नहीं करना चाहिए बिल्कुल free of cost आपके लिए available हो जाता है तो अगर आप पूछेंगे कि ये कैसे हमें free मिल रहा है तो ये आपको free मिल रहा है link provided है और उनी links में ये coupon already applied है यार लेकिन ये coupon expire हो सकता है और इस time से पहले भी expire हो सकता है और जैसे ही coupon expire होगा नेचे दियेगर description वाले links से भी automatically remove हो जाएगा अब चलते हैं आगे and इस course का number आता है course number two title आपको देखने के लिए मिलता है सीखें javascript programming हिंदी में तो दोस्तो अगर आप web development सीखने में interested हो तो javascript तो आपके लिए काफी जादा important programming language हो जाती है तो अगर इसको आपको बहुत असानी से सीखना है अपनी हिंदी language में सीखना है तो आप यार इस course की मदद ले सकते हैं और इसको enroll करवा सकते हैं और इस knowledge को यार आप gain कर सकते हो आप चलते हैं आगे और इस course का number आता है course number 3 title आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल चाता है How to heal yourself a guide to emotional recovery हो दोस्तो अगर आपको mental health is related, personal transformations related, emotional recovery से related knowledge अगर gain करने में interest है तो यह course आपके लिए काफी amazing course हो जाता है, बहुत detailed knowledge आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाली है तो अगर आप interested हो तो enroll करवा सकते हो, अब चलेंगे आगे और यार इस course का number आता है, course number 4, title आपको देखने के लिए मिलता है data science python for data analysis 2022 full bootcamp से दोस्तों अगर आप data science वाली फील्ड में interested हो python का use करके data analysis वाला काम करना चाते हो और complete bootcamp valid knowledge आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर आप interested है तो enroll करवा सकते हैं, आप चलेंगे आगे and यार इस course का number आता है, course number 5, title आपको देखने के लिए मिल जाता है the SQL programming essentials 2022 immersive training सो दोस्तों अगर आप SQL सीखने में interested हो आप databases में interest रखते हो और कैसे database create करे जाते हैं, कैसे query लिखे जाती है अगर complete database manipulation, table creation, हर चीज आपको सीखनी है तो ये course आपकी इस पूरही process में बहुत बढ़िये तरीके से help करने वाला है तो अगर आप interested हैं, तो मैं recommend करूंगा, enroll करवा सकते हो अब चलेंगे आगे and यार इस course का number आता है, course number 6, title आपको देखने के लिए मिल जाता है the R programming for data science A to Z, complete diploma 2022 अगर आपको data science के बारे में detailed knowledge, complete knowledge starting from basic level to advanced pro level अगर gain करनी है और ये सारा ही चीज आप knowledge यो gain करोगे और programming language की मदद से ही gain कर रहे होगे और implement कर रहे होगे तो अगर इसको बढ़िया तरीके से complete में चीखना चाहते हो तो ये course आपकी इस पूरे ही process में बहुत अच्छे तरीकी से help करने वाला है तो आप enroll करवा सकते हैं अब चलेंगे आगे and यार इस course का number आता है course number 7 title आपको देखने के लिए मिलता है databases with python यहाँ पर आप यार python की मदद से databases पर काम कर रहे होगे databases सिरफ एक नहीं रहने वाला आप MySQL, SQLite, MongoDB के साथ यहाँ पर काम कर रहे होगे तो तीन तरह के databases के बारे में detailed knowledge आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाली है तो मैं तो recommend गरूँगा अगर interest हो तो किसी भी हाल में इसको miss मत करना जितना जल्दी हो सके enroll कर वाली ना आप चलते हैं आगे and यह इस course का number आता है course number 8 title आपको देखने के लिए मिलता है learn coding with C-sharp from scratch C-sharp comprehensive course तो दोस्तो अगर आप C-sharp language सीखने में interested हो तो यहाँ पर इस course में आप बिल्कुल scratch से basic से शुरुवात कर रही होगे और इसकी detailed knowledge immersive knowledge आप गेन कर रही होगे तो अगर सीखने में interested हो तो फटफटें रोल करवा सकते हो आप चलते हैं आगे and यार इस course का number आता है course number 9 title आपको देखने के लिए मिलता है learn coding with Java from scratch essential training 2022 तो दोस्तो अगर आप Java programming language सीखने में interested है तो आपको यहाँ पर scratch से detailed knowledge देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर आप इसको सीखना चाहते हैं तो काफी बढ़िया course है and roll जरूर से करवा लेना आप चलते हैं आगे and यार इस course का number आता है course number 10 title आपको देखने के लिए मिल जाता है object oriented programming with python code faster in 2022 तो दोस्तो अगर आप एक object oriented programming के बारे में जानकारे गेन करना चाते हैं इसके पूरे concepts के बारे में knowledge गेन करना चाते हूँ और ये सारा काम अगर आप और भी जादा असानी से करना चाते हूँ जावाब में थोड़ी चीज़े complex हो जाती है लेकिन python में वो भी चीज़े simplify हो जाती है तो अगर आप एक beginner हो और object oriented programming principles के बारे में जानकारे गेन करना चाते हो oops के बारे में सीखना चाते हो तो ये course आपकी बहुत बड़े तरीके से बस्त करेगा काफी कम समय के अंदर यहाँ पर सारे concepts आपको सिखा दिये जाएंगे तो अगर interested हो तो फटा-फट enroll कर वाले आप चलते हैं आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 11 टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है real world macro economics हो दोस्तों अगर आप economics वारे field में interest of finance, accounting के बारे में जयनकार यहन करना चाहते हूँ कि real world में macro economics क्या होता है कैसे काम करता है और इससे companies को या फिर countries को किस तरह से impact होता है साथी में इसके impact के वज़ा से जो common man है उसकी jobs पर उनकी income पर business पर क्या impact होता है उसकी complete जयानकारी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर आप सच में interested भी होना यार finance के बारे में knowledge gain करने में तो यह course आपकी काफी मदद कर सकता है अगर interest हो तो whatever time roll करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and इस course का number आता है course number 12 वे टाइटेल आपको देखने के लिए मिल जाता है CSS complete course for beginners दोस्तों अगर आप एक beginner हो और web development की शुरुवात कर रहे हो तो इतना मैं आपको बता दूँ कि HTML CSS आपकी बहुत ही basic building block रहने वाले इस पूरी ही journey में तो अगर आप Excel करना चाहते हैं तो इस course को मिस मत करना CSS जरूर से सीख लेना तो आप एंडूल करवा सकते हो because ये एक beginner friendly course है तो अगर इंटरस्ट हो तो एंडूल करवा सकते हो आप चलते हैं आगे and यार इस course का number आता है course number 30 इन टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है complete wordpress website developer course हो तो अगर आप wordpress का use करके website develop करना चाहते हो तो wordpress क्या होता है wordpress आपका help करने वाला है in the process of developing website और without coding knowledge तो यहाँ पर बिना code करे आप अपने website बना रहे होगे तो अगर आपको जादर technical चीज़ों का interest नहीं है या फिर नहीं पता और आप अपने खुद की एक simple blog website भी बनाना चाहते हो तो यह course आपके बहुत मदद करेगा एक portfolio website बनाने में या फिर अपना खुद का एक blog create कर सकते हो तो ज़रूर से अन्रोल करवारे ना काफी help आपको यहाँ पर मिल सकती है आप चलेंगे आगे यार इस course का नंबर आता है course नंबर 14 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Drupal for absolute beginners दोस्तों अगर आप web development में interested हो और Drupal की मदद से आप यह काम करना चाहते हैं तो आप इस course में रूल करवा सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से detailed level पर सारी knowledge आपको यह पर दी जाने वाली है अगर आप एक beginner भी हो ना सब कुछ आपको स्करास से सीखाया जाएगा तो अगर interested हो तो अनूल करवाले हैं आप चलते हैं आगे एंड यार इस course का नंबर आता है course नंबर 15 टाइटल आपको देखने के लिए मिल चाता है आपकी learning में तो अगर आप interested हो तो यार इन रूल करवा सकते हो आप चलेंगे आगे एंड यार इस course का नंबर आता है course नंबर 16 टाइटल आपको देखने के लिए मिलता है music production what is layering and how to use it तो दोस्तो अगर आप music production वाली field में interested हो तो यहाँ पर अगर एक concept जो होता है layering इसके बारे में चानकारे गेन करना है कि यह क्या होता है साथी में music production के time पर इसको कैसे use करा जाता है और कैसे यह आपके music को और better बनना सकता है तो complete जानकारी इस पूरे ही process के बारे में आपको इस course में देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर interested हो तो enroll करवा सकते हैं आप चलते हैं आगे and यार इस course का number आता है course number 17 टाटल आपको देखने के लिए मिल जाता है music production instruments and audio effects racks हो दोस्तो अगर आपको music production में instruments के बारे में audio effects के बारे में चानकारी गेन करना है तो ये course बहुत amazing course आपके लिए रहने वाला है तो अगर interested हो तो फटाफट enroll करवा सकते हो अब चलेंगे आगे and यार इस course का number आता है course number 18 टाइटल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है music production sound design in Ableton live सो दोस्तों अगर आप sound designing के बारे में चानकारी गेन करना चाहते है और यहाँ पर जो software आपको use होता हो दिखेगा वो दिखेगा Ableton live में आपको music production के बारे में सिखाया जाएगा sound design कैसे करा जाता है तो अगर इसके बारे में knowledge gain करने में interested हो तो enroll करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and यार इस course का number आता है course number 19 title आपको देखने के मिल जाता है introduction to DaVinci Resolve अगर आप video editing वाली field में interested हो तो DaVinci Resolve आपके लिए काफी amazing software रहने वाला है जो कि बिल्कुल free of cost available है लेकिन जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ एक video में आपको फिर repeat करके बता देता हूँ कि इस software के लिए system की configurations थोड़ी सी high end की required होती है तो इससे पहले कि आप इसमें अपना effort और time लगाओ please अपने system की configuration चेक कर लेना अगर generally आपको सीखने में interest है तो आप enroll करवा सकते हैं ठीक है जिन दूस्तों आप चलते हैं आगे and यार इस course का number आता है course number 20 title आपको देखने के लिए मिल जाता है monetize your Instagram as an Instagram influencer in 2022 अगर आपको social media marketing या फिर influencer marketing वाली field में interested है और आप जानना चाहते हो कि ये career किस तरह से काम करता है और कैसे Instagram पर आप एक influencer बन सकते हो और इसकी मदद से कैसे आप एक business setup कर सकते हो या फिर पैसे कमा सकते हो तो अगर जानकारी गेन करना में interest है इस particular field में अगर आपका passion है या फिर interest है तो enroll करवा सकते हो और जानकारी को गेन कर सकते हो अब चलेंगे आगे अगर आपको marketing analytics के बार में जानकारी गेन करना है और यहाँ पर specifically आप जानकारी गेन कर रहे होगे customer value के बार में और साथ ही में promotion strategy के बार में तो अगर इसके बार में जानकारी गेन करने में interest है तो enroll करवा सकते है अब चलेंगे आगे तो अगर इस course का नमबर आता है course number 22 टाइटल आपको देखने के लिए में जानकारी आपको गेन करनी है तो यह course एक best seller courses हो कि आपकी इस पूरे ही process में काफे बड़े है तरीके से help कर सकता है तो अगर interested हो तो फटवट enroll करवा लेना आप चलते हैं आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 23 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Microsoft Excel, MS Excel Formulas and Functions in Just 3 Hours तो दोस्तो अगर आप MS Excel के बारे में जानकारी गिन करना चाते हैं यहाँ पर advanced चीजे सीखना चाते हैं जैसे की formulas कैसे बनाए जाते हैं functions कैसे काम करते हैं MS Excel तो यह complete knowledge आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर आप interested हो तो एंडूल करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 24 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है gets by JS, build a personal blog using gets by JS हो अगर आप अपना एक खुद का blog बनाना चाहते हो तो यह काम आप gets by JS को यूज करके कैसे कर सकते हो उसकी complete knowledge आपको इस course में देखने के लिए मिल रही होगी तो अगर interested हो तो एंडूल करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and यार इस course का नमबर आता है कोर्स में 25 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है learn my SQL complete guide from basics to advance दोस्तों अगर आप my SQL सीखने में इंटरस्ट हैं basic level से लेकर advanced level तक की तो आप इस course में रोल करवा सकते हैं लेकिन एक तीज़ यार highlight कर देता हूँ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है complete digital advertising course PPC advertising बास्ट इसो दोस्तों अगर आप paid advertising के बार में जन खरी इन करना चाहते है digital advertising कैसे खरी जाती है इसकी complete knowledge अगर गेन करने में आपका इंटरस्ट है तो आप इन्रोल करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 27 title आपको देखने के लिए मिल जाता है Amazon Elastic Compute Cloud Amazon EC2 Beginner Certification तो दोस्तों अगर आप Amazon EC2 के बार में जनकारी इन करना में इंटरस्टेड हो तो यहाँ पर काफी detailed knowledge काफी amazing knowledge देखने के लिए आपको मिल रही होगी तो इंटरस्टेड है तो इन्रोल करवा सकते हो आप चलेंगे आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 28 title आपको देखने के लिए मिलता है Adobe Lightroom Classic CC Master the Develop Module अगर आप Adobe Lightroom Classic में develop module के बारे में जानकारी गेन करने में इंटरस्टेड हो तो आप इस course में रूल कर वा सकते हो काफी बड़ी आपके लिए रह सकता है अब चलेंगे आगे and यार इस course का नमबर आता है course number 29 title आपको देखने के लिए मिलता है Complete Comic Book Creation Mega Course Beginner to Experts हो अगर आप Comic Book Creation वाली फिल्ड में इंटरस्टेड हो अपने खुद की एक Comic Book बनाना चाहते हो तो ये पूरा ही काम कैसे करा जाता है पूरा प्रोसीजर Starting from beginner level to expert level detailed knowledge आपको यह पर देखने के लिए मिल रही होगी आप इस कोर्स में रूल करवा के इस Complete Knowledge को सीख सकते हैं तो अगर इंटरस्ट हो तो Whatever 10 रूल करवा लेना अब चलते हैं आके आप यार इस कोर्स में रूल करवा सकते हैं लेकिन एक और बार हाइलाइट कर देता हूँ कि ये वाला कोर्स जो अब भी आप अपनी सामने स्क्रीन पर देख रहे हो ये बिल्कुल Free of Cost course अवेलेबल है यहाँ पर आपको knowledge मिल जाएगी लेकिन इस वाले कोर्स में आपको certificate नहीं मिल रहा होगा तो अगर knowledge गेन करना में इंटरस्टेट हो C++ सीखना चाहते हो तो अन रूल करवा सकते हो अब चलते हैं आगे अन्ड यारिस कोर्स का नमबर आता है कोर्स मबर 32 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Artificial Neural Networks in and with Keras in Python and R अगर आप Artificial Neural Networks के बारे में जहनकारी गेन करना चाहते हैं with the help of Keras और ये सारा काम आप Python and R Programming Language के मदद से कर रहे होगे तो अगर इस Knowledge को गेन करने में इंट्रस्टेड हो तो अन्रोल करवा सकते हो अब चलेंगे आगे अन्ड यारिस कोर्स का नमबर आता है कोर्स मबर 33 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Google Data Studio A to Z for Data Visualization and Dashboards अगर आप Google Data Studio का यूज करके Data Visualization का काम करना चाहती है उसको सीखना चाहती हो सीखना चाहती हूँ कैसे ये Dashboard बनना आ जाते है कैसे विजुलाइज करा जाता है तो ये पूरा Complete Procedure इस Complete Knowledge को गेन कर सकते हो और ये Best Seller कोर्स है काफी बड़ी आपको यह पर देखने के लिए मिल जाएगी तो फटवर टेन डूल करवा लेना अब चलते हैं दोस्तों आगे NDRS कोर्स का नमबर आता है कोर्स No.34 टाइटल आपको देखने के लिए मिल जाता है Eltrix Master Class for Data Analytics ETL and Reporting दोस्तों अगर आप NDRS के बारे में जनकारी के इन करना चाहते है और यहाँ पर आप सीखना चाहते हो Data Analytics के लिए से करा जाता है ETL क्या होता है रिपोर्टिंग क्या होता है तो complete knowledge आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही होगी अगर वीडियो अच्छे लगाओ तो जरूर से यार वीडियो को Like चैनल को सब्सक्राइब और अगर हो जगे तो जाता से जाद अपने दूस्तों के ताब दी शेयर कर देना And thanks a lot यार for watching this वीडियो Have a nice day Keep rocking, bye bye मिलते हैं अगली वीडियो में Till then, stay healthy, stay safe